अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। तो आज हम बात करने जा रहे हैं Exercise 1c के Question No. 5 की। मेरे पास ये बुक 2 है जिसको हम D2 भी बोलते हैं और उसका चैप्टर नंबर 1 चल रहा है। इस चैप्टर से रिलेटेड बहुत सारा कंटेंट, बहुत सारे सोल्यूशन मैं अपने चैनल पर पहले ही अपलोड कर चुका हूँ। मैंने इस चैप्टर के नेम से एक सेपरेट प्लेलिस्ट भी बनाई हुई है, उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। अगर आप बाकी सोल्यूशन में इंटरेस्टेड हो तो वो लिंक डिस्क्रिप्शन में से देख सकते हैं। इसके अलावा भी मैंने D2 से रिलेटेड डिफरेंट सॉल्यूशंस कवर किए हुए हैं, वो आपको मेरे चैनल की प्लेलिस्ट सेक्शन में मिल जाएंगे। और अगर आपके कोई सजेशंस हैं, कोई क्वेश्चंस हैं मेरे वीडियो कंटेंट के हवाले से, तो एक फेसबुक पेज बनाया हुआ है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप उस लिंक के थ्रू अपने सजेशंस को, अपने क्वेश्चंस को मुझ तक पहुंचा सकते हैं। तो आइए स्टार्ट कर लेते हैं Question No. 5। Question No. 5 की स्टेटमेंट आपको सामने स्क्रीन पे भी नजर आ रही है, मैंने इसको नीचे नीट करके लिख भी लिया है। तो अभी हम इसको यहाँ से समझेंगे और फिर इसको वहाँ से हम इसका सोल्यूशन स्टार्ट करेंगे। तो Question No. 5 की स्टेटमेंट मैं पढ़ रहा हूँ, इसमें लिखा हुआ है 35 workers are employed to complete a construction project in 16 days. तो 35 वर्कर्स को लगाया गया है, उनको एम्प्लॉय किया गया है किसी कंस्ट्रक्शन साइट के ऊपर कि उन्होंने कोई प्रोजेक्ट कंप्लीट करना है कितने डेज़ में, 16 डेज़ में। यानी इनिशियल डाटा जो है वो ये गिवन है कि 35 वर्कर्स ने कोई कंस्ट्रक्शन वर्क या कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट कह लें उसको कंप्लीट करना है 16 डेज़ के अंदर। Before the project starts the boss of the company is told that he needs to complete the project in 14 days. इससे पहले कि प्रोजेक्ट स्टार्ट होता कि जो उस कंपनी का बॉस था उसको बताया गया है कि उसे इस प्रोजेक्ट को 16 नहीं बल्कि 14 डेज़ में कंप्लीट करना है। स्टार्ट में जब वर्कर्स लगाए थे तो 16 डेज़ में 35 वर्कर्स ने काम करना था और इस प्रोजेक्ट को ख़त्म करना था, लेकिन अब बॉस को बताया गया है कि अब जो ये प्रोजेक्ट आप कर रहे हैं इस प्रोजेक्ट को आपने 16 नहीं बल्कि 14 डेज़ में कंप्लीट करके दिखाना है। तो आगे लिखा हुआ assuming that all the workers work at the same rate, how many more workers does he need to employ in order to complete the project on time. तो वो कह रहे हैं अगर हम इसको मान लें, फ़र्ज़ कर लें, और ये बड़ा इंपॉर्टेंट जुमला है, बड़ा इंपॉर्टेंट सेंटेंस है यहाँ पर, कि अगर हम इस चीज़ को फ़र्ज़ कर लें कि सारे वर्कर्स एक ही रेट पे काम कर रहे हैं। अब इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है जितने भी वर्कर्स हैं वो एक तरह का आप कह सकते हैं, रफ मीनिंग के अंदर मैं आपको कह रहा हूँ, कह सकते हैं कि वो आइडेंटिकल बिहेव कर रहे हैं, वो एक जैसा ही काम करते हैं हर मिनट में या हर सेकंड में, हर घंटे में, और ज़्यादा ऐसा नहीं कि कोई वर्कर बहुत ज़्यादा बाकियों से काम कर रहा है, बाकी पीछे रह गए हैं और कुछ बहुत कम काम कर रहे हैं, ऐसा नहीं है, सब एक ही रेट से काम कर रहे हैं, कोई फ़र्क नहीं है उसमें। और ये चीज़ हमें बताती है कि यहाँ पे आप प्रोपोर्शनैलिटी को डिस्कस कर रहे हैं, अक्सर ऐसे केस के अंदर आप प्रोपोर्शनैलिटी को डिस्कस करते हैं। तो लिखा हुआ है how many more workers. अब ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट वर्ड है कि how many, इसका मतलब है हमें और कितने वर्कर्स चाहिए होंगे। इसका मतलब एक और भी लिया जाएगा कि इसका मतलब है कि जो पहले वर्कर्स हैं वो भी चाहिए और उनसे ऊपर, उनके अलावा भी कुछ वर्कर चाहिए होंगे। ऐसा नहीं है कि वो वर्कर्स को रिप्लेस होने जा रहे हैं, उन वर्कर्स में कुछ वर्कर्स और चाहिए, इसका ये मतलब है। How many more workers does he need to employ in order to complete the project on time. तो कितने वर्कर्स मजीद चाहिए होंगे कि इस प्रोजेक्ट को 14 डेज़ के अंदर अंदर ही ख़त्म कर लिया जाए, ऑन टाइम ख़त्म कर लिया जाए। तो ये है हमारा क्वेश्चन। उम्मीद है आपको क्वेश्चन की समझ आ गई होगी। अब चलते हैं इसके सोल्यूशन की तरफ।
तो क्वेश्चन मैंने आपके सामने यहाँ पर लिख लिया है, सामने स्क्रीन पे आपको नज़र आ रहा है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम ना इनमें लेबलिंग कर लेंगे। लेबलिंग का मतलब कह लें आप सपोज कर लेंगे, कह लें ये ज़्यादा बेहतर है कि हम इनमें सपोज कर लेंगे कि जो दो डाटा है हमारे पास, दो किस्म का डाटा है, एक तो वर्कर्स का डाटा है यानी थर्टी फाइव वर्कर्स हैं यहाँ पे, और एक डाटा जो है वो है डेज़ का यानी सिक्सटीन डेज़ हैं। तो हम इनको किसी वेरिएबल से जो है ना लेबल कर लेते हैं कि ताकि हमें इनको करने में आसानी रहे। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ कि लेट दी वर्कर्स, और आप यूँ कह लें चाहे वर्कर्स यूज़ कर लेते हैं ज़्यादा बेहतर है, let the workers be denoted by X, be denoted by X, यानी जो वर्कर्स हैं हम उनको डिनोट करेंगे एक्स से, उनकी पहचान करेंगे एक्स से, and the number of days, and the number of days will be denoted by, will be denoted by, will be denoted by Y। तो मैंने यहाँ पे ये चीज़ शुरू में बता दी कि जो x है वो रिप्रेजेंट करेंगे नंबर ऑफ वर्कर्स को, और जो y है वो रिप्रेजेंट करेंगे नंबर ऑफ डेज़ को। तो अगर आप देखें कि इनमें रिलेशन क्या है, जाहिर बात है जितने ज़्यादा वर्कर्स एम्प्लॉय किए जाएंगे किसी कंस्ट्रक्शन साइट पे उतना जल्दी काम ख़त्म हो जाएगा। यानी अगर आपके पास वर्कर्स ज़्यादा हैं तो काम जल्दी ख़त्म हो जाएगा, यानी ऑपोजिट बिहेवियर होगा। एक चीज़ बढ़ाएंगे, वर्कर्स को बढ़ाएंगे तो डेज़ कम हो जाएंगे, काम जल्दी ख़त्म हो जाएगा, जल्दी दिनों में ख़त्म हो जाएगा। और अगर आप वर्कर्स को कम कर दें तो जाहिर बात है दिन बढ़ जाएंगे, यानी आपको डेज ज़्यादा लगेंगे, ज़्यादा दिनों में काम ख़त्म होगा। तो ये जो बिहेवियर है जिसको आप कह लें ये वर्कर्स वाला सेक्शन है, ये डेज़ वाला सेक्शन है। अगर आप ये देख रहे हैं दोनों बिहेवियर, पहला बिहेवियर वो जिसमें वर्कर्स को बढ़ाया तो दिन कम हो जाएंगे, जल्दी काम खत्म हो जाएगा, और दूसरे केस में जब वर्कर्स को कम किया तो दिन बढ़ गए, यानी ज़्यादा टाइम लगेगा काम करने में। ये ऑपोजिट बिहेवियर है। जब इस तरह का बिहेवियर मिले कि एक चीज़ को बढ़ाने से उसकी वजह से दूसरी चीज़ कम हो रही हो, और साथ यहाँ पर यह भी जिक्र है कि इनका रेट सेम है, तो ऐसे केस में आपने प्रोपोर्शनैलिटी यूज़ करनी होती है। तो इसका मतलब है यहाँ पे इन्वर्स प्रोपोर्शनल की बात हो रही है कि जो वर्कर्स हैं और जो ये डेज़ हैं ये आपस में इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हैं, क्योंकि एक चीज़ के बढ़ाने से दूसरी चीज़ क्या हो जाती है, कम हो जाती है। तो इसको लिखेंगे कैसे, हम लिखेंगे कि जो x है यानी नंबर ऑफ वर्कर्स ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, और जब किसी चीज़ को इन्वर्सली प्रोपोर्शनल लिखना होता है तो वन ओवर that thing लिखते हैं, यानी वो y के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है तो हम लिखेंगे वन ओवर वाई। पहली बात तो ये क्लियर हो गई। और आपको पता है इस इक्वेशन को हम सही करके लिखते हैं, यानी सही करने का मतलब है इसका प्रोपोर्शनैलिटी साइन खत्म करेंगे तो ये बन जाएगी x is equal to k over y। ये सब चीज़ें मैं बता चुका हूँ कि जब भी हम प्रोपोर्शनैलिटी साइन खत्म करते हैं तो हम उसकी जगह पे इक्वल टू का साइन लगाते हैं और एक कांस्टेंट लगाते हैं जो कि ऊपर वाले नंबर से मल्टीप्लाई होकर ऊपर लिख दिया जाता है, क्योंकि के वन से मल्टीप्लाई होगा के ही देगा तो ऊपर के लिख देंगे। तो ये हमारे पास एक इक्वेशन बन गई x is equal to k over y। ये इक्वेशन हमें मदद करेगी हमारे सारे डाटा को सॉल्व करने के लिए। तो अब इंपॉर्टेंट चीज़ क्या बची, अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये बची कि हमें सबसे पहले कांस्टेंट और प्रोपोर्शनैलिटी निकालना है। तो उसके लिए हमें एक्स और वाई की वैल्यूज पता होनी चाहिए जो कि स्टार्ट में बताई गई है। आप देखें एक्स जो है वो डिनोट करता है नंबर ऑफ वर्कर्स को, तो कितने वर्कर्स हैं थर्टी फाइव।
और y denote करता है नंबर ऑफ डेज़ को, तो कितने डेज़ हैं, 16 डेज़ ये डाटा गिवन है। तो आप x की जगह पे लिख दें 35, यानी अगर 35 वर्कर्स आपके पास एम्प्लॉय किए हों, k की वैल्यू तो फाइंड करनी है, डिवाइडेड बाय, तो कितने डेज़ में काम खत्म होना चाहिए था, 16 में, तो y की जगह पे आप क्या लिख दें, 16। ये मैंने ऐसा क्यों किया है, ये मैंने ऐसा इस वजह से किया है ताकि मेरे पास जो है k की वैल्यू आ जाए, और जब मेरे पास k की वैल्यू आ जाएगी तो फिर मैं बहुत आसानी से बाकी भी डाटा को सॉल्व करके जो चीज़ रिक्वायर्ड है वो निकाल लूँगा। अब देखिए यहाँ पे 16 डिवाइड हो रहा है तो ये दूसरी तरफ जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा। आप दोनों साइड पे 16 को मल्टीप्लाई भी करवा सकते हैं तो भी मीनिंग यही है। तो k की वैल्यू हमारे पास क्या आ जाएगी, आपने जस्ट 35 को और 16 को मल्टीप्लाई कर देना, तो k की वैल्यू आपके पास आ जाएगी 560। और ये कांस्टेंट आपको हेल्प करने जाएगा आगे डाटा को सॉल्व करने में। तो यहाँ तक तो हमने कर लिया, हमने k की वैल्यू निकाल ली। अब हम अपने क्वेश्चन की तरफ वापस जाएंगे और देखेंगे अब हमें क्या रिक्वायर्ड है। तो अगर अब आप क्वेश्चन पे देखें तो क्वेश्चन में यहाँ पे लिखा हुआ था कि बॉस को बताया गया है कि अब आपने प्रोजेक्ट को 14 डेज़ में पूरा करना है। तो इसका मतलब है नंबर ऑफ डेज़ चेंज हो गए, यानी जो नंबर ऑफ डेज़ हैं, यानी y वाला जो डाटा है वो चेंज हो गया, वो 14 हो गया। तो x find करना है कि कितने वर्कर्स चाहिए होंगे कि वो अगर यहाँ पे मौजूद हों इन वर्कर्स के साथ, तो कितने वर्कर्स और ज़्यादा हमें वो चाहिए होंगे कि जो प्रोजेक्ट जो है वो टाइम पे ख़त्म हो जाए। इसका मतलब है y की वैल्यू बदल गई है, y की वैल्यू कितनी हो गई है 14, क्योंकि y जो है वो डाटा डिनोट करता है नंबर ऑफ डेज़ को। तो अब मैं यहाँ पे लिखूँगा कि क्योंकि नंबर ऑफ डेज़ कितने हो गए हैं y, और नंबर ऑफ डेज़ y हैं जो कि कितने हो गए हैं 14, हमने 14 डेज़ के अंदर प्रोजेक्ट को ख़त्म करना है। तो अब हमारे पास y की वैल्यू कितनी हो जाएगी 14, और x की वैल्यू तो निकालनी है ना, नंबर ऑफ वर्कर्स तो चाहिए कि कितने मजीद वर्कर्स चाहिए होंगे, मतलब कितने वर्कर्स चाहिए होंगे, तो वो तो हमने फाइंड आउट करनी है। और k की वैल्यू पहले से गिवन है ऊपर, वो है 560। अब आपने ऊपर वाली इक्वेशन लिखनी है जो कि मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ इक्वेशन नंबर 1, जो कि थी x is equal to k divided by y। तो x तो आपने फाइंड आउट करना है, इसको वैसे ही रहने दें। k की वैल्यू आपके पास 560 है, ये ठीक है, और y की वैल्यू आपके पास कितनी है, वो है आपके पास 14। तो अब आपने क्या करना है, जस्ट 560 को डिवाइड कर देना 14 से, तो 14 वन टाइम्स 14 और 14 40 टाइम्स जो होता है वो 560 होता है, यानी x की वैल्यू कितनी आ गई 40। इसका मतलब आपको 40 वर्कर्स चाहिए होंगे जो कि इस प्रोजेक्ट को टाइम पे ख़त्म करेंगे। लेकिन अब यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट बात है जो कि आपने समझनी है कि ये 40 वर्कर्स ही क्या हमारा आंसर है। तो अब अगर आप क्वेश्चन में देखें तो क्वेश्चन में लिखा हुआ था how many more, अगर आप देखें ये लिखा हुआ है how many more, इसका मतलब ये नहीं है कि जो आपने एक्स फोर्टी निकाला है ये इतने चाहिए, इसका मतलब ये है कि कितने और ज़्यादा चाहिए होंगे, क्योंकि कुछ वर्कर्स तो पहले से ही मौजूद हैं। तो पहले कितने मौजूद थे, वो थे 35। इसका मतलब है हमें 40 में से इस 35 को निकालना है ताकि पता चले और कितने वर्कर्स चाहिए जो कि अभी कम पड़ रहे हैं, जिसकी वजह से काम जो है वो नहीं हो पा रहा। तो हम यहाँ पे लिखेंगे the number of workers required, यानी आप यहाँ पे लिख सकते हैं number ऑफ वर्कर्स रिक्वायर्ड, यानी वो वर्कर्स जो कि और ज़्यादा चाहिए, पहले वाले तो हैं ही, और भी जो हमें ज़रूरत है तो वो होंगे जो अभी आपके पास टोटल वर्कर्स जो कि चाहिए उनमें से पहले वाले माइनस कर दें जो कि 35 थे, तो 40 माइनस 35 कितना होता है, वो होता है 5। इसका मतलब है 5 मज़ीद वर्कर चाहिए होंगे अगर आप चाहते हैं कि ये प्रोजेक्ट टाइम पे ख़त्म हो जाए। ये वो वाली वैल्यू थी जो टोटल चाहिए होंगे, ये वो है जो कि मज़ीद चाहिए होंगे। मज़ीद का मतलब इनमें पहले कुछ मौजूद थे, 40 में 35 पहले से मौजूद थे, तो आपको सिर्फ 5 मोर चाहिए। तो इसलिए how many का वर्ड वो जो था वो बड़ा इंपॉर्टेंट था। तो हमने क्वेश्चन सॉल्व कर लिया, उम्मीद है आपको इसका सोल्यूशन समझ आया।